अगर आपका अभी कोई computer का institute है और आप अपने computer institute में students लाना चाहते हैं कैसे आपने computer institute में ज्यादा से ज्यादा students ला सकते हैं कैसे आपने institute को market कर सकते हैं कैसे आपना branding कर सकते हैं ताति कैसे आपने computer institute को viral कर सकते हैं वीडियो में आपको कुछ ऐसे tips and tricks बताने वाला हूँ, जिनसे आप अपने computer के institute में कई सारे students को ला सकते हैं, कई सारे ने students बना सकते हैं, साथ ही आपने computer institute को promote कर सकते हैं, नमस्कार, मैं रवी स्वागा थे आपका हमारी चैनल, NCL Computer में बने रहे video में लास तक स्टार्ट करते है आज का ये वीडियो, तो सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि computer institute में computer के students को लाने के लिए अभी के समय के हिसाब से marketing करना आपके लिए काफी important होगा, किसी भी business में marketing बहुत important role play करता है, अगर आप अपने computer institute में अभी के हिसाब से, अभी के technology समय के हिसाब से, नए students को ल आना जाते है, marketing उगरा करना चाहरे, तो किन-किन बातों का आपको ध्यान रखना होगा, कौन सा नया ऐसा unique creative marketing idea से जिसे आप अपना करके नए students तक पहुच सकते हैं, आपके computer institute में भी नए students आ सकते हैं, अगर आपका institute कोई गाउ में पढ़ता है, कोई ऐसा outer area में पढ़ता है कोई ruler area में पढ़ता है, तो जो tips में आपको बताने वाला, वो tips सभी computer institute के लिए applicable है, अगर आप गाउ से है, किसी ruler area से है, कोई outer जगा से भी है, तो भी आप इस tips को apply करते हैं, तो भी आप अपने computer institute का marketing बहुत ही बहतरीन तरीके से कर सकते हैं, आज जो में आपको tips बताने व है, उसके बाद हो कोई extra courses बगारा करना चाहते है, तो ज्यादा तर आपको इस तरह के students को target करना होगा, उसके बाद कुछ ऐसे students होंगे, जो job purpose के लिए computer बगारा का education लेना चाहते है, कुछ ऐसे students होंगे, जो housewife होंगे, जो घर पे बैट करके, कुछ काम करना चाहते है, करने के लिए computer का education लेना चाहते है, तो जब आप target audience को select कर लेते है, यानि कि आपको clear हो जाता है, कि आपका actual में customer कोन है, किन customer को आपको target करना है, इसके बाद आपका अगला step यह होगा, कि उन target audience के पास आप कैसे पहुँच सकते है, market में marketing करने के traditional तरीके पहले से काफी चले आ रहे हैं, template वगरा print out करवा के बटवा सकते हैं, coding लगा सकते हैं, किसी schools में जाकर के वहाँ marketing कर सकते हैं, तो यह उडाना marketing तरीका है, यह भी कर सकते हैं, लेकिन अब इस marketing का आपको उतना result देखने को नहीं मिलता है, अभी के समय में ज़्यादा students या आपका target audience है, वो ज़ सारा marketing का तरीका है, जिनसे आप उनके mobile पे दिख सकते हैं, जिस student को computer-related education चाहिए होगा, अगर आप उनके interest के base पे market करते हैं, उनको आप अपना advertisement दिखाते हैं, तो ज्यादा chances है कि वो student आपको directly call करेगा, connect होगा, या आपके इस चोट visit भी करेंगे, तो अगर आपका budget है, त marketing या promotion कैसे किया जाता है, social media यानि कि YouTube हो गया, Facebook हो गया, Instagram हो गया, इस तरह के जो platform है, इसे हम social media कहते हैं, और जायतर students और आपके audience, 14 गंडे में से जायतर समय इन ही सभी platform पे बिताता है, तो आपको इन सभी platform पे active होना होगा, जिस भी नाम से आपका computer का institute है, उस नाम से आप YouTube का channel बनाना होगा, Facebook का page बनाना होगा, Instagram की ID create करनी पड़ेगी, सभी में आपको regular basis पे videos अप्लोड करनी होगी, अब इसमें कौन सा videos होगा, वो भी मैं आपको बताता हूँ, marketing का सबसे premium technique होता है, premium model, आपको भी पता होगा, जो education आप computer institute में provide करते है, जानातर courses के video YouTube में freely available है, तो आपके पास students क्यों आएंगे, आपके पास कुछ ऐसा USB होना चाहिए, जिसे देख करके student attract हो, और आपके पास पढ़ने के लिए आया या admission करवाए, या अगर आप online courses वगरा भी बेचना चाहते है, तो वो आपस purchase करे, तो आपको ऐसा USB create करना होगा, अगर आपके पास एक वीडियो प्ले करके दिखाता है, सपना, एक से में multiple line entry करना है, number series के साथ, कैसे होगा जरा बताइए तो, हम एक line link लेगा, फिर alt के साथ इसको intercard लेगा, फिर alt के साथ intercard लेगा, फिर alt के साथ intercard लेगा, वेरी गुड, इस तरह से हम लोग एक से में multiple line लिख सकते हैं, इ ज्यादा chances यह होता है कि वो अगर computer course करना चाहते है, पढ़ना चाहते है या सीखना चाहते है तो आपसे contact करते है, तो ध्यान रखे जब यह आप videos वगरा बनाए, अपना contact detail या अगर आपको online courses वगरा बनाते है तो वो सारा detail आपको description में डालना है, सारा चीछ mention करना है, पहला चीछ तो यह कि आपका marketing free में हो जाएगा, दूसरा चीछ यह कि उस marketing का भी पैसा आपको मिलने वाला, अगर आपका channel monetized वगरा हो जाता है, तो आपको YouTube वगरा की तरह से पैसा भी मिलेगा, साथ ही आपको free में marketing भी हो जाएगा, तो यह सबसे powerful tool है, इन सभी platform का इस्तेमा available है, तो आपको कुछ ऐसा unique और creative पढ़ाने का tips को share करना होगा, जो generally YouTube पे available तो है, लेकिन आपको कुछ ऐसा study का नोखा अंदाज share करना होगा, जो unique लगे, और उसे different लगे, जिससे ज़्यादा chances होगा, कि आपका video सबसे ज़्यादा rank होगा, सबसे ज़्यादा viral होगा, और आ offline में ही classes लेते हैं, और offline में ही पढ़ाते हैं, तो इससे काम नहीं चलने वालादी के समय में आपको online भी आना होगा, जैसे मैंने बताया है, आपको कुछ social media पे active रहना है, साथ-साथ ही आपको कुछ courses बगारा बनाने होगे, जो आप online बेचे, यानि कि अगर आप कुछ free में courses बगारा purchase करना चाहते हैं, तो आप online courses बगारा भी बना सकते हैं, उन सभी courses को record करके आप अपने particular website में live रख सकते हैं, जिसे purchase करने के बाद वो students आपके videos को access कर सकता है, और online ही course कर सकता है, उसके बाद आप online ही certificate भी दे सकते हैं, तो इस तरह का platform भी आप create कर सकते हैं, हमानत हो इस तरह करने में आपको थोड़ा investment करना पड़ेगा, लेकिन अगर आपको समय के हिसाफ से चलना है, तो समय के हिसाफ से investment भी करना होगा, जितना खर्चा आप offline store खोलने में करते हैं, समझ लेगे यह आपका digitally एक तरह का दुकान है, अगर लोग आपको देख करके आपके website अगरा में आते हैं, तो chances ज्यादा होता है, जर आपका पढ़ाने का अंदाज उन्हें पसंद आता है, आपका आप जो भी tips, tricks, share करते हैं, उन्हें पसंद आता है, तो आपका course भीक जाता है, तो इस तरह से भी आप अपने offline computer institute को online shift कर सकते हैं, और future proof business को setup कर सकते हैं, marketing का अ आपको भी product purchase करना होता है, तो आप review rating feedback जरूर चेक करते हैं, अगर आप offline में भी करना चारें, तो भी feedback students से ले करके आप अपने YouTube channel होगारा में upload करके रखें, जितने भी students अभी आपके institute में हैं, उनसे बस एक छोटा सा video, अगर आप एक मिनट से कम का भी videos बनाते हैं, जिसमे दो-तीन important सवाल पूछेंगे, एक्जामफल के लिए कि हमारे institute के बारे में आपको कहा से पता चला, आप कब से यहां पढ़ाई कर रहें, आपको किसी भी तरह कोई problem तो नहीं हो रहा, कैसा experience रहा, इस तरीके से कुछ दो-तीन question आप सेट कर ले, सभी students इस तरह का question पूछे, और इस तरह के feedback videos को आप अपने YouTube में, Facebook में, Instagram में लगातार post करते रहें, इन सभी feedback, reviews के videos को देखने के बाद students और भी ज्यादा attract होते हैं, तो ज्यादा chances होता है कि आपके computer institute में ज्यादा से ज्यादा students engage होंगे, connect करेंगे, admission लेंगे, आपका online course भी बिखने का chances बढ़ जाता ह उसके बाद अगला most important tip यह है कि आपके offline institute में आपको ऐसा positive environment बना के रखना है, ऐसा infrastructure त्यार करके रखना है, कि वो institute देखने में ही बहुत premium लगे, ऐसा अनुसासन बना के, ऐसा discipline बना के रखना है, कि वो देखने में other institute से थोड़ा unique लगे, आपको ऐसा routine त्यार करके रखना ह इस test के बाद आपको practical कराया जाएगा, मतलब आपको एक ऐसा practical roadmap त्यार करके उनको पहले दिन ही दे देना है, जिनसे उनको आपके institute पे confidence आए, कि नहीं इनका पढ़ाने का तरीका अलग है, इनका syllabus अलग है, यानि अगर हम इनके institute में admission लेते हैं, तो मेरे पे focus करके, मुझे दे करके पढ़ाया जाएगा, मुझे जली सिखाया जाएगा, मुझे एक particular teacher मिलेगा, इस तरह का आपका जो USP है, वो पहले दिन ही student को clear कर दिया जाए, तो वो ज्यादा बेतर होगा, ताकि students को ये लगे कि ये institute उनके लिए perfect होने वाला, अगर वो यह admission लेते हैं, तो जब तक वो सीख करके निकलेंगे, तब तक वो पूरी तरह skilled होंगे, अगर job purpose के लिए सीख रहा है, तो वो job करने के लिए active हो जाएगे, आपको testimonial ये भी बनाना है, ये कोई student आपसे पढ़ाई करके किसी अच्छे post पे job कर रहा है, किनी का नौकरी लग जाता है, या कोई company खो लेते हैं, बिजनस कर लेते हैं, तो इस तरह का testimonial भी आपको आपके platform पे upload करते रहना है, regular, कुछ testimonial, certificates लगारा भी आपको आपके institute के environment में, photos वगारा लगा के रखना है, certificate वगारा लगा के रखना, आपको जो license वगारा मिला है, वो सभी चीज को इस तरह से highlight करना है, ताकि first time अगर कोई student आपके computer institute में visit के, तो वो बीना सवाल किये, पहले ही दिन आपके computer institute में admission ले लेगा, साथी साथ मैंने जो आपको बताया है, कि students का feedback video आपको regular upload करना है, और जाइन सी बात है, अगर आपके पास student पढ़ रहा है, तो आपके लिए उतना जरूर करेंगे, अगर आ regularly डालना है, हार एक student से feedback post करवाना है, हार एक student का photo गारा, certificate के साथ, testimonial videos, regular basis पे अगर आप Google Map में upload करते हैं, तो chances ज्यादा होता है कि आप locally भी trend करेंगे, digitally भी trend करेंगे, और जितना भी आप socially marketing कर रहें, आप top पे रहेंगे, socially अगर आप marketing करते हैं, तो chances ज्यादा है कि आपका परसनल इस्तिमाल करने के लिए, computer, laptop, printer, CCTV, camera, या IT से लेटे कोई भी parts purchase करना चाते हैं, तो हमारे पास आपको best price में genuine product easily available हो जाएगा, हमारा contact detail और address आपको description में दिख जाएगा, ऐसे हमारा offline store राची जारकंड में है, NCL computer के नाम से, अगर आप हमारे store आकर के product purchase करना चाते है तो store का सारा detail आपको description में मिल जाएगा, और अगर आप online website के थरूँ कोई भी product purchase करना चाते हैं, तो हमारे पास cash on delivery का भी option है, online delivery भी करते हैं, हमारे website से भी आप order कर सकते हैं, हमारा website है www.nclcomputer.com, और अगर आप कोई PC EMI में भी build करवाना चाते हैं, तो हमारे पास EMI option भी available है इसी तरह की informative वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करना, वीडियो को like करना बिलकुल न भूले, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नहीं topic के साथ